मकान पर कवजे को लेकर पूरा परवार अंसन पर बैठा हुआ है नौजील की ग्राम पंचय संकरगडी में जमीनी विवाद को लेकर पंचय धर का मामला पिछले चार वर्सों से चल रहा है इस मामले के समाधान को लेकर गाउं का ही देव की नंदन सर्मा विकास खंड परिसर में आमरण अंसन पर बैठा हुआ है वहीं इस अंसन के विरोध में गाउं संकरगडी में स्रीमती देवी परिवार के साथ धरने पर बैठी है गाउं संकरगडी के 40 वर्षी है विजय कुमार ने बताया कि वो विकलांग है और उसकी पतनी भी विकलांग है और मा विद्वा है जिनकी उम्र लगबक 70 वर्ष है उसके घर को कुछ पंचायत के लोगों ने पंचायती घर सावित करके खाली करा दिया और उसकी मा को अपने ह घर को वापस लेने के लिए अंशन पर बैठना पड़ रहा है विजय सिंग की माने बताया कि ये पंचायती घर उनका है और पिछले चार वर्षों से उनका मामला कोर्ट में चल रहा है नवंबर 2019 में वीडियो ने इसे ताला लगा दिया था देव की नंदन और उसका देघर करना चाहता है और इसका ताला खुल कर इसमें रहना चाहता है जब उन्होंने इसका ताला खुलने से मना किया तो वो भी आमरण अंसन पर बैठ गया विजय सिंग की माने कहा कि जब तक उनको कबजा नहीं मिलेगा तब तक वो अंसन पर बैठे रहेंगे प्राइशिल मर्जला मत्रा जी और मैं चार साल ते घुम्बे लगे रहा हूं कोई अधिकारी कच्छुनाशन नो मेरो में मत्रा दीवानी में केशु चल लो है वाकर चलते भए हमाई गाम के एक दलना प्रदसना बैड़ जाएं गो मतलों उनकी मांसे के स्थिती एसी है मंचा अधिकारी कोई संता ही नहीं अधिकारी तो आज तक कावनी सुनी नहीं है और हवा में सब खेल चल लो है जब के मेरे के पास पूरे डाकुमेंट हैं खसरा खतोनी में धर जना है काव गाम में देख लो जाएंगी कासरा खतोनी में सब पल्चात करता हैं में काव में धर जना है फिर उनकोई अधिकारी नहीं है मादमाओ जै चैनी जैना है